इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी।
Etrofen T Tablet एक संयोजन दवा है जिसमें दर्द निवारक के साथ साथ मांसपेशियों को आराम भी होता है। इसका उपयोग मांसपेशियों को प्रभावित करने वाली स्थितियों में दर्द, सूजन और सूजन को दूर करने के लिए किया जाता है। इसके अलावा यह प्रभावी रूप से मांसपेशियों की जकड़न या ऐंठन से राहत देता है, जिससे मांसपेशियों की गति में सुधार होता है। यह मस्तिष्क में रासायनिक संदेशवाहकों को अवरुद्ध करके काम करता है जो हमें बताते हैं कि हमें दर्द है। इसे सबसे अधिक लाभ प्राप्त करने के लिए निर्धारित रूप में लें। आवश्यकता से अधिक या अधिक समय तक न लें क्योंकि यह खतरनाक हो सकता है। सामान्य तौर पर आपको कम से कम समय के लिए काम करने वाली सबसे कम खुराक लेनी चाहिए। यह आपको अपनी दैनिक गतिविधियों को अधिक आसानी से करने और बेहतर, अधिक सक्रिय जीवन की गुणवत्ता प्राप्त करने में मदद करेगा। इस दवा को अपने चिकित्सक द्वारा बताई गई खुराक और अवधि में लें। इसे पूरा निगल लें, इसे चबाएं, कुचलें या तोड़ें नहीं। Etrofen T Tablet भोजन के साथ या बिना भोजन किए इसे लिया जा सकता है, लेकिन बेहतर यह होगा कि इसे एक नियत समय पर वरीयता के साथ लिया जाए। Etrofen T Tablet दो दवाओं का एक मिश्रण है, एटोरिकॉक्सीब और थियोकोलकोकोसाइड, जो दर्द से राहत देता है और मांसपेशियों को आराम दिलाता है। एटोरिकॉक्सीब एक non steroidal anti inflammatory drug यानी कि एनएसएआईडी है जो दर्द और सूजन यानी कि लालिमा और सूजन पैदा करने वाले कुछ केमिकल मैसेंजर को निकलने से रोकता है। थियोकोलचिकोसाइड मांसपेशियों को आराम देने वाला है। यह मांसपेशियों की जकड़न या ऐंठन को दूर करने और दर्द और मांसपेशियों की गति में सुधार करने के लिए मस्तिष्क और रीढ़ की हड्डी के केंद्रों पर काम करता है।
वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करें। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को टर्न ऑन ऑल नोटिफिकेशन पर सेट करें। धन्यवाद।